बच्चों नमस्कार बच्चों आज हम के चाटवी गडित में संख्याओं का खेल प्लेइंग विस नंबर्स पढ़ेंगे बच्चों हमने पुरू में एक भाग पर लिया है आज हम पढ़ेंगे बच्चों भाग दो और भाग दो के महत्पुन प्रश्ण को तो चलिए बच्चों बिना देर के सुरू करते हैं भाग दो तीसरा है 119 बटे 18 और 400 है, बच्चो 260 बटे 61 तो चले देखते हैं, पहला परशन, यहां पहला दिया हुए बच्चो से सब्बान कितना दिया है, बच्चो m कैसे अल करेंगे? पूर्ण एक आई है एक पूर्ण एक आई बराबर एक और इसका भिन रूप हो जाएगा जिसकों मुलेंगे मिस्र भिन मिस्र भिन के रूप में हम लिखेंगे बच्चों एक सही पाज बटे नौ क्या लिखेंगे एक सही पाज बटे नौ ये इसका अंसर हो जाएगा इसमें दूसरा जो प्रशन दिया है बच्चों वो है 81 बटे 12 कि न दिया 81 बटे 12 अर्था हम क्या करेंगे 81 को 12 से भाग कर देंगे 12 चक्के 72 बच्चों यहां पूने काई बच्चों पूर्णे काई बराबर हो गया चै जब कि मिस्र भिन की रुप में जब हम इसको लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे बच्चों मिस्र भिन की रुप में 119 बटे 18 कितना है 111 बटे 18 है अब 119 को 18 से भाग कर दीजी 118 इस बार में बच्चों 18 चके 108 चके 108 से फल बच्चों 11 कितना बच्चाइब 11 अब यहां पूड़ी काई कितना है बच्चों पूड़ी काई दिया हुआ है जितनी बार भाग गया है अर्थाथ 6 और मिस्रभीन हो इसका बच्चों मिस्रभीन की रूप में कैसे लिखेंगे 6 नहीं 11 बटे 18 यह इसका अंसर हो जागा बेरी सिंपल सबको समझ में आ रहा है बच्चों अब आते हैं अगला चौंथा प्रशन है अब हम क्या करेंगे 266 को बहा कर देंगे 61 से जब हम बहा करेंगे तो चार बार बहाग गया है अर्थार चार हो गया जबकि इसका मिस्रभीन हो जाएगा मिस्रभीन की रूप में इसको लिखेंगे हम 4 से ही तेजबटी 61 यह हमारे क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा तो भाग देने पर जितना आता हैं बच्चों भागफल दसंबलों से पहले वह पूर ह पीठेका ले सकते थे जब फ्याँ पर पूछा गया है कि यह मं पूड़े के वाधा ना आओ जो उसके बाद स्यास्फबल रजी है इसा सब से मुझे प्रणा लिखेंगे और आप सेंफिरुक्से प्रशन समझ में आया हुआ चलिए बच्चोह जे reefs भीन्हों को बढ़ते क्रम्म के लिखे भीन्हों को बढ़ते क्रम्मे लिखिये पहला है 8 बटी 9, 6 बटी 9 4 बटी 3 और 2 बटी 5 दूसरा प्रस्ण है बच्चों 1 बटी 9, 4 बटी 9 2 बटी 9, 8 बटी 9 और 7 बटी 9 तो चलिए देखें पहला प्रस्ण पहला दिया हुआ है इसमें पहला 8 बटी 9 6 बटी 9 4 बटी 3 और 2 बटी 5 यहाँ पर हर में जो दिया है बच्चों 9, 9, ती 5 इसका हम ले लेंगे लसा क्या लेंगे लसा लगुताम समय पो परते तो लसा किता हो जाएगा बच्चों कितना हो जाएगा 45 कितना हो जाएगा 45 लगुताम आपको निकालना जया तरहा सब्सक्राइब नॉयाँ आपको कमेंड कर एंड़ में नीटे में इतना होती है 45 सो भाग करेंगे 5 बार जागा 5 का अंसरों में गुड़ा कर देंगे 635 हो जाएगा 9 पैटालेस अब अगला इसमें दिया हुआ बैच्चों यह देखेंगे 3rd है निचे में तीन लिखें अब 5 दिया हुआ है पांसा यौए को बार नोपची खूर नहीं हो और सब कहर क्या है बच्चों समान है अब यहां पर तुलना करना आशान हो जाएगा अब यहां पर जब हमको बड़ते क्रमी लिखना होगा तो सबसे छोटी संख्य देखेंगे जिसका अन सबसे छोटा है वह कौन से 18 बटे 45 इससे बड़ा कौन है अठारा के बाद आजागा आप बड़ते क्रमी लिखेंगे यह तो था हमारा हल जिसको हमने हल किया था यह जाने के लिए हर बराबर हो तो हम कैसे तुला करेंगे लेकिन सहीं आंसर इसा कैसे लिखेंगे बच्चों बड़ा है छोटा है थोगि हमको बरते करमी लिखना है तो छोटी संख्य से शुरू करना है बच्चों 18 बटे 45 इससा दो बटे 5 फिर आगा 30 बटे 45 सर्था 6 बटे 9 उसके बाद फिरा आगा 6 बटे 9 के बाद 40 बटे 45 सर्था 8 बटे 9 और उसके पस्याद राएगा 46 बटे 45 सर्था 4 बटे 3 ये इसका आंसर हो जाएगा आइए बच्चों देखीं अगला प्रसन इसमें अगला प्रसन दिया हुआ दूसरा प्रसन दिया हुआ दो बटे 9 जू की हर समान है क्योंकि हर समान है इसलिए हमको अंसों की तुलना करना है किस की तुलना करना है बच्चों अंसों की तुलना करने पर इस तरह से आप लिख लेंगे अंसों की तुलना करने पर अब अंस में देखेंगे सबसे चोटा कौन है सबसे चोटा है एक बटे नौ उससे बड़ा है दो सबसे बड़ा है तो इस तरह से जब हर समान हो तो आपके वाल अंसों की तूलना कर देजिए आपको लास निकान लेको या सकते नहीं और यह हमारा अंसर हो जाएगा लास अब हान निकानना पड़ेगा जब हर अलग अलग हो जैसे पुरुपिशवाल में था चलिए बच्चो को संख्या रिखा पर प्रदसित कर सकते हैं बिनात्मक संख्या है एक बट्य तीन चार बट्य नौ आट बट्य नौ एवन तीरा बट्य नौ को संख्या रिखा पर दिखाए गया है आप इस देख सकते हैं बच्चों कैसे इसको दरसाया गया है संख्या रिखा में प्रदसि घंटनाओं को घंटाते समभू हमेरे डात्मक संख्यां के समझत हो सकता होती है पुर्थ संख्यां और बला अप मिलता हैं ढात्मक संक्यां की सांट सुचने भी होता है पूरान टाट-डाट-4-3-2-10, वन, फुर, क्रू, कि तरीम . इस तरह से पूढल्ग संख्यां को लिख सकते हैं, दरसाज सकते हैं. का आई से परिमे संख्या होती है। प्रीमे संख्या है. सबी भी परमे संख्याइब्स पर्में संख्याइं हैं तो अ सभी प्रुणागी हैं थे परमे संख्याओं को संख्यावथ पर किया जा सकता है जैसे 14,25 ह्ट अब देखते हैं बच्चों प्रश्ण को प्रश्ण है निम्न भिन्नात्मक संख्याओं को संख्या रिखा पर प्रदर्सित कीजिए तीन बटी पाँच छे बटी पाँच साथ बटी आठ यहाँ पर पहला दिया हुए बच्चों एक प्रदर्सित करना है कैसे बोलती बच्चों सबसे पढूलIn एक संख्या बनानी के लिए इसकेल की सायता लिए और इस प्रकार का जिए इस संख्या पाइदे बच्ructure staan बीच में सुन्य होता है दाई और धनात्मक्सम्ख्याओं को प्रदसित करना है जबकि बाई और धनात्मक्सम्ख्याओं को प्रदसित आपको करना है अब यहाँ पर इनके बीच को समान भागों में आप आट लेजे बच्चों इसकेल की सहाथा से इस तरह से मैं बिना इसके लिए से माप रहा हूँ आप इसके लिए सहाथा से नापते हुए आपको चिन्ह लगाना है ये इस तरह से आप निसान लगा लिए दोनों तरफ समान दूरियों पर आपको निसान लगाना है बच्चों इस तरह से समाधर उपर निसान लगा लिए अब चुकि तीन बड़े पांच धनात्पाफ संक्या है तो सुने की दाइयोर प्रदसित होगा एक यहां पर आएगा इसी प्रकार एक इधर भी दिए दरसा दीजे तो धनात्म क्यों हो गया एक दो तीन चार पांच यह रिणात्म क्यों हो जाएगा एक तो इस तरह से हम संख्या रिखा पर तीन बटी पांच को प्रदसित कर सकते हैं अब इसमें दूसरा देखते हैं बच सबसे पहले तो आप इस तरह से एक इहां बनालेजी संख्या रिखा बना लेजारेख्या बना लिए इसके लिखता सब्सक्राइब करते हैं अब समान बहागों में इस तरह से एक दो तीन आप अपने एपके उपर वाप बच्चों कि वाओ एक बट्टी 5 भीन की सुंक्या है तो एकपट सुंक्या है मतलब एक को यहाँ प्र। पर हाफ पर दसेद् कर देढ़ेगा बच्जों यह नहींает दिनात्म अब यहां पर लिख देंगे 6 pm tu5 टो इ Chapel इंहाँ यहां पर लिख देंगे 6 और जो यहां पर पहुंचेगा यहां पर तरस आएंगों तो इससे हमारा यह चाहिए आप या ज़ाता है अब इसमें देखते हैं तीसरा प्रश्म इसमें तिसरे दिया हुए बच्चों साथ बटे आठ क्या दिया हुआ है साथ बटे आठ अब साथ बटे आठ के लिए वह ऐसे करेंगे इसके लिए साहता से आप एक संख्यारिखा बना लेंगे इस प्रकार से बच्चों संख्यारिखा बनाने के बाद दाई और धनात्मा को बाई और रात्माव संक्याओं को बदस्यत करना है आप बीच में सुन्य लगा लेजे अब यहां चुकी धनात्मक है तो धनात्मक के भाग को बड़ा कर लेजे रात्मक को दर्साना नहीं है तो साथ बटे आठ आठ आप इस सामान भागों में इसको बांट लेजे बच्चों जहां 4 बटे आठ आठ आए वहांपर एक बटे दो लेज़े सकते हैं आप चाहिए तो अन 5 बटे आठ, 6 बटे आठ, 7 बटे आठ, यहां पर आप प्रतस्रित कर दिजे, 7 बटे 8 यहां लेज़ेंगे बच्चों, 7 बटे 8 अब यहां पर 8 बटे 8 आठ मतलब यहां पर हो बच्चों इस प्रस्ण के साथ ही आज के लास हमारे यहीं समाप्स होता है बच्चों वीडियो अच्छा लगे देविडियो पर आई कर सेरे करिएगा यह दिए आप चैनल में चैनल को सब्सक्राइब को नहीं भुलिएगा बच्चों आप से फिर मिलें गए अगले कलास में दबते के लिए नमस्कार